दर्भंगा के DMCH में आयोजेत चार्थ दिवसिया पैडिकॉन कॉन्फरेंस के दौरान शराप पाटी का वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें आधा दर्जन से अधिक डॉक्टर शराप का सेवन करते दिखे वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई और DMCH के गेस्ट हाउस में छापे मारी कर तीन बोतल विदेशी शराप को बरामत किया उसी मामले में दर्भंगा पुलिस ने कारवाई तेज करते हुए लहरी सराय थाना शेत्र के बलभधर पूर स्थेत M2 कैफे को सील कर दिया है वही सदर SDPO अमित कुमार ने बताया कि DMCH शराब मामले में कुछ अग्यात लोगों पर वीडियो में शराब सेवन को लेकर सूसंगत धाराओं में फायर दर्ज किया गया है साथ ही आगे की कारवाई की जा रही है जितना अब तक जाच में आप आया है कुछ अग्यात लोगों पर एक वीडियो में शराब सेवन का मामला या था संग्यान में उस पर फयार धार कि जब्रों लगाई गई है अगरतर करवाई की जा रही है मामला जाच में है फिलाल के लिए जिस जो घटना स्थल है जहां का वीडियो बनाया हुआ प्रतीद होता है उस घटना स्थल को सील किया जा रहा है यह मैं तुर्स का बैंको ठाल है थर्ण फ्रों